हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो का टॉपिक है Future Tense Chart। जैसा कि हमें पता है, टेंस तीन होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। और इन तीनों ही टेंस के फोर फोर पार्ट होते हैं, indefinite, continuous, perfect and perfect continuous. और इस चार्ट के द्वारा हम सीखेंगे सेंटेंस बनाना, अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना, नेगेटिव सेंटेंस बनाना और इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना। तो हम सबसे पहले सीखते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस कैसे बनाएंगे फ्यूचर टेंस में। अफर्मेटिव सेंटेंस इंडेफिनेट के लिए ही विल सिंग, वह गाएगा। ही विल सिंग, वह गाएगा। वी शैल सिंग, हम गाएंगे। तो यहाँ पे शैल का प्रयोग आई और वी के साथ में ही होता है। शैल का प्रयोग हम आई और वी सब्जेक्ट के साथ में करते हैं, बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ में विल का प्रयोग करेंगे। ही विल सिंग, वह गाएगा। वी शैल सिंग, हम गाएंगे। अब देखिए अफर्मेटिव सेंटेंस के लिए कंटिन्यूअस में ही विल बी सिंगिंग, वह गा रहा होगा। वी शैल बी सिंगिंग, हम गा रहे होंगे। परफेक्ट में सेंटेंस कैसे बनेगा? ही विल हैव सैंग, वह गा चुका होगा। वी शैल हैव सैंग, हम गा चुके होंगे। Perfect continuous, he will have been singing for four hours, वह चार घंटे से गा रहा होगा। We shall have been singing for four hours, हम चार घंटे से गा रहे होंगे। अब हम सीखते हैं नेगेटिव सेंटेंस बनाना। वह नहीं गाएगा। He will not sing. We shall not sing, हम नहीं गाएंगे। कंटिन्यूअस में देखते हैं negative sentence. He will not be singing, वह नहीं गा रहा होगा। We shall not be singing, हम नहीं गा रहे होंगे।
He will not have sang, वह नहीं गा चुका होगा। We shall not have sang, हम नहीं गा चुके होंगे। He will not have been singing for four hours, वह चार घंटे से नहीं गा रहा होगा। We shall not have been singing for four hours, हम चार घंटे से नहीं गा रहे होंगे। तो नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनाएंगे? जो हेल्पिंग वर्ब हम काम में लेते हैं उसके बाद में हम नॉट लगाते हैं और नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं। अब हम सीखेंगे सेंटेंस कैसे बनाएं। Will he sing, क्या वह गाएगा? शैल we sing, क्या हम गाएंगे? Will he be singing, क्या वह गा रहा होगा? शैल we be singing, क्या हम गा रहे होंगे? Will he have sang, क्या वह गा चुका होगा? शैल we have sang, क्या हम गा चुके होंगे? Will he have been singing for four hours, क्या वह चार घंटे से गा रहा होगा? Shall we have been singing for four hours, क्या हम चार घंटे से गा रहे होंगे? तो हमने सीखा है इंट्रोगेटिव सेंटेंस कैसे बनता है। सब्जेक्ट से पहले हम हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं और इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं। इस फ्यूचर टेंस के चार्ट से हमने सीखा अफर्मेटिव सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस और इंट्रोगेटिव सेंटेंस कैसे बनते हैं। Thank you, have a nice day. फिर मिलते हैं नए टॉपिक नए लेसन के साथ में हमारी अगली वीडियो में।